मेरा बेटा मेरे खिलाब जाके इसके साथ चला गया था साथ ये वक्त गुस्ता नाराजगी का नहीं है और अभी छोड़े साथ भी विदेश में है बहुरानी की हालत अगर आज से निकल गई तो लगता है और बच्चे में से कोई एक ही बच पाएगा आपके पैर पकरकर मिनत कर रहा हूं साथ बहुरानी को बचा लीजिए वहां चाहिए साथ आपके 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 हाद जोडता हूं ने चुतरिया साम साथ साथ साप और आपको और आपको की है साथ का और क्या हो आपको आपक प। आराद होग्या स्पार या ने तो चाहल गई है था प्वारिस है उस मजदूर की पैदाईश है मेरा वारिस कैसे होगा उसके साथ इसे भी मरना होगा चाहे इसका गला दबा के मार दो यह जैसे मर जी वैसे मार डालो इसे मरना ही होगा वरना तुम लोग मरोगे चलो तुम लोगे तुम लोगे वह न बहुते है इसलिव क्या टुम लोगे वार फ्लोगे विसे से मरोगे वे था घ। झाल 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 तुम लोग अभी शोर मचाना बंकरो मेले ँट ने दो उनकी आते ही उनके गले में हार डाल देना तब हमें जस्त बनाना है क्या बोलते हो हैं आदे ही आते ही साइड से ऐसे हार पहना ना कि सीध्य उनके गले में पढ़ना चाहिए ठीक है भाई अरे मेले नहीं है तो मेले कहा है भाई अरे मेरी किसमत फूटी है जो मेले बन गया अरे मेरी मती मारी गए थी कि तुम्हें इंतिजाम करने के लिए बोला महान सिंगर की तरह गाया तुमने गाया भी तो किसी महान सिंगर नहीं है तोयो तुम नहीं यह गा रहा था मैं खुदी गाने वाला था लेकिन गाला खराब है इसलिए इसका इस्तिमाल किया तुम्हारी सरकत को देवी मा को बता दें क्या मा को बताना पड़ेगा मैं कॉलेज मैं दाखला लेने के लिए आया हूँ लेक्चरर हो क्या नहीं बताऊंगा कॉलेज कौन सा है यह तो बताऊंगे यह देखिए मैडम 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 अरे पापर अगर पकड़े तो यह चोड़े काली चलो चलो बार नमस्ते मैडम आपने कहा था ना मेरी बहन को आज सीट देंगे तो मैं मंदिर गया और अपनी बहन और आपके नाम पर पूजा की प्रसाद लीजिए मुझे मसका मत लगाओ शहर में दूसरे भी तो कॉलेज है ना फिर मैं ही तुम्हारी बहन को सीट क्यों दूओ ना आपकी मालिक और मेरे अच्छे तालुकात है इसलिए तो फिर जाकर उनसे ही बात करो ना मुझे सिपारिश के आदत नहीं है ना उपर से मेरी बहन को अच्छे मार्क्स मिले है मैं नहीं दूगी उसे सीट यह बिल्कुल घलत है मैडम एक हफ्ते से हफ्ते बाद आना हफ्ते बाद आना कैकर करजा लेने वालों जैसा घुमाया है यह यह बात समझदार है तो कॉलेज में क्यों पढ़ाना चाहते हो आपके पास भी मुलाजबत होनी चाहिए न क्यों उसका ठेका ले रखाए क्या मेरे मेरी बहन को आपने मजाक समझा अच्छे माक्स होने पर भी आप उसे सीट क्यों नहीं दे रही है बात बहुत कीजिए कुछ बस सो मैं मिलेगा उहसी तो मैं कह रहा हूं है आदराबाद में लाकोगर होने के बाद तुम्हें कुछ भी नहीं जानता जब-पिर उस जंखे जमेल है बाई मुझे वहीं हे गर चाहिए भाई कि जए अरो अरो हो अरो अरो है ज़ो अरो कि या हरो ऍम हो up अँछın! जड़ा! हॉप्ड़ा! हॉप्ड़ा! हॉप! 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 ठीक, डीक, डीक! मेरा नाम है मुरली क्रिष्णा लगता है कुई नए अबक्रा है लगता है घर के लिए है जो लॉस हुआ है उसे कावर करते हैं चलो बेटे मैंने जिसके बारे में का था यह लड़की है बेटी इनको हमारी कॉलोनी में घर चाहिए कि अपना नाम और अजनकों बताओ असल में तुम्मारा बैक्ग्राउं क्या है मुरली क्रिष्णाब वैशाद 10 10000 द्वान misin की Cari वह हमारे उपर का खर है इसंती है। तुम्हारे वहारे उपर के उपर का ईता है तो फिर दीछे का कितना होगा? तुम्हारे उपर के घर में रहने का त्रीका देखने के बाद ही नीचे वाला दूगी, यह मेरा रूल है। यह बी सही है, सुन एक काम करते हैं, पैसे जादा लगींगे लिकिर पहले नीचे रहते हैं, नहीं तो रोज सीड़ी चर्णी पड़एगी, क्या कहते हैं? यह कौन सा रोल है? रोल्स नहीं वानेंगे. रोल्स नहीं मानेंगे, तो तुम क्या कर पाओगी? ठिक है तुम्हारी हिस आप से ही रहते हैं पहले उपर के हिस्से रहेंगे फिर धी हीरे से नीचे के हिस्से में चाहिए कि ik यूब नहीं बोलूगा तुम बस अपना एडवांस ले लो मुझे कौन सा हिस्सा चाहिए मैं ले लूँगा दिदी दिदी वो पैसे मत लो क्यों कियो इस कलोने पर कभजा करने के लिए मलेशादव के गुंदे आ रह込 है कितने लोगों की बात कियो नहीं किया कसम से रहा हूं मैंने उनका चहरा भी नहीं देखा बस उनके बारे में मैंने बहुत को सुना है बाप्रे बले शादव इंसान नहीं है वान है अगर वह राक्षस होगा तो हमारी बेटी महिशाशूर मर्दनी है उसमें दम है तो मुला ले शीर के रख देनी उसे अरे-अरे-अरे-अरे-अरे एक्स्ट्रा भर दूंगा वह क्या है कि एसी के बिना मेरी बहन नहीं रह पाती है अब कहां से चपक गया तू यहां हम घर के लिए रो रहे हैं और तेरा कुछ अलग ही चल रहा है यह एसी का क्या लोच है हां जैसे ही तुमने कदम रखा कॉल नहीं बरबाद हो गई उन कुण्डों से बात करना ही बैतर है अब करना बंद कर भए ना में मुरली कृष्णा गाओ है वैजार कफिर मुझसे क्या मूराद है कुछ नहीं भाई पॉलनी खाली करवाने के लिए गुंडे भेजने वाले हो इसलिए सब डर रहे हैं भाई का उतना सीन नहीं है मैंने कहा कि मैं बात करके आता हूं इसलिए आया चीन नहीं है क्या इये अपने को लड़ाई करने के रावा बात करने हो तो चैये बस करो प्रेकार बें गुंडागर्दी मत करो गुंडागर्दी तब तक अच्छा लगता है जब तक शरीफ लोग मिलते हैं अगर हम जैसे लोगों से पंगाल या तो बौडीлемेज होगी जंदीगी बरबाद हो जाएगी गुंडागर्दी बंद कर दो बंद कर दो मतलब कर दिया बस यही बात है भाई के गुंडागर्दी खत्म तुम लोग जाकर दूसरा काम ढूंडो आप तो जल्दी मान गए भाई चलता हूं नमस्ते अरे भाई थोड़ी शराब पिलो किक मिलेगी लेकिन मेरे सामने मत आना नशा उतर जाएगा अराम से बात कर रहा हूं तो वार्निंग दे रहा है मरेगा क्या अरे नहीं भाई क्या मारूंगा तो मर जाओ गे कि मारे तुम्हें मर जाओंगा अरे ये मरेगा तो में मर जाओंगा मर मैं तुझ मारना होगा कशें है वैसे तो मारने की मेरी इच्छा बिल्कुल नहीं है लेकिन तुमने मेरी मूच, मर्दानगी और दम को ललका रहा है डॉक्टर, सिस्टर, कमपाउंडर माई गॉड, लगता है हलत महुत नाजुक है हाँ सर, जिस्म तो यही है, जान पता नहीं कहां चले गई हाँ सर, मैं अपने तजुर्बे से कह रहा हूँ ये और दो-तीन मिनट से जादा नहीं जियेगा सारे तजुर्बे का इस्तेमाल करके इसे बचाईए क्या हुआ, एक्सिदेंट हुआ है क्या भगवान की कृपा से ऐसा कुछ भी नहीं हुआ तो खुद खुशी किया है क्या चे-चे, हमारा भाई इतना बुजदिल नहीं है तो पर क्या हुआ भाई? मैंने इसे एक बुक का भाई क्या कहा? तुमने खुद नहीं मारा और तुम ही होस्पिटल लेकर आए हो अब क्या करू सर? दिल में तो राम है लेकिन मेरी मुठी में परशुराम है प्यार प्यार होता है, दम तो दम होता है अच्छे के लिए अच्छा, बूरे के लिए पंच नमस्ते भाई, उस गुंडे के हॉस्पिटल का बिल कॉलोनी वालों को भरना पड़ेगा क्या? मेरे बात सुनो, भले ही वो गुंडा हो, लेकिन है तो इंसान ही तुम्हारे लिए मैंने उसे मारा, बिल तुम ही लोग भरोगे नहीं तो उसके जैसा हाल करके उस हॉस्पिटल में भरते करवा दूगा डाटने का मूड गया और मारने का मूड आगया, अच्छा है यह तो आ, क्या अच्छा है, उस गुंडे को मार कर हमारी कॉलोनी को बचाया है, जो कहीं की करना होगा इज़त से चंदा निकालोगे, या हमारे हीरो से चंब्री उधरवाओगे क्या बात है, खाली जगे देखकर घुसना चाहती हो अगर तुम यही रहकर मेरा साथ दोगे, तो मैं साथ समंदर पार भी जा सकती हूँ यह क्या है, दूद औरते उबालती है, इसलिए तुम्हें उबालने को कहा, लेकिन तुम्हारा ध्यान तो दूद पर नहीं है यह दूद छोड़ो, अगर तुम साथ फेरे लोगे, तो कमरे में दूद ले कराऊंगी इस चिंगारी से दूरी बनाये रखना ही बेहतर है, हैलो भाई लो, मिठाई कैसी है मिठाई तो ला जवाब है, हर कोई चार चार खार है जामते हो तुम्हें यह मिठाई क्यों खिला रहा हूँ क्यों क्या, किरा के मकार में आई इसलिए नहीं, जब कल मेरी बेहन कॉले से आकर घर में कदब रखेगी, तो रानी की तरह स्वागत होना चाहिए अगर कोई गड़बड होई, तो सब के चमड़ी ही था तुम्हें अपनी बेहन से कितनी मुहबबत है चाचा जी, मैं जी रहा हूँ अपनी बेहन के लिए वो बात में महालक्षमी, पढ़ाई में सरस्वती, वो मुझसे बहुत प्यार करती है मुझसे पूछे बिना, वो कोई काम नहीं करती है चाचा जी मुझे बताए बगर, वो देलीज तक पार नहीं करती है बिना मेरे हाथों में हाथ डाले, वो ये कदम भी नहीं चलती है ऐसी है मेरी बहन, अपनी बहन के बारे में ज़्यादा थारीफ नहीं करूँगा लेकिन सच में मेरी बहन ऐसी ही है जबसे गाड़ी में बैटे हो, तबसे बहन बहन करके कान से खून निकाल दिया है असल में एक देने में बंद करो आज के लिए हमें छोड़ दो भाई क्या छोड़ दू, असल में मेरी बहन जो है मेरे भाई की बारे में तुम नहीं जानते, पता चला तो मार डालेंगे जैसे कि तुमारे भाई बगल की यह टेंड में बैठे हो भाईया हुछुष जैसे का देखुमा जसले आ जरो आले हा समारे! का बंस नहरा व भाई सुमाया सुमाया सुमायम मेरा सारा सोना चला गया बहुत म्हानत से मैंने जिसे कमाया था वो सोना पता नहीं उसका क्या हुआ होगा बताओ ना डॉंट वरी सर चौबीस घंटों में आपकी बेटी को ढूंड कर लाने की जिम्मेदारी हमारी है यही बात आपने चौबीस घंटे पहले भी कही थी अरे मेरा सोना आ गया मेरा सोना आ गया निकाल निकाल जल्दी निकाल निकाल दर्द हो रहा है जाते पता नहीं था निकाल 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 जल्दी निकाल निकाल जल्दी निकाल सोना मतलब हमने सुचाए बेटी के लिए रो रहा है लेकिन यह तो असली सोनी के लिए रो रहा बेटी सोने के साथ भाग जाए तो टेंशन नहीं होगा सुन बेटी तू किसी निकम्मे के साथ भी भाग जाएगी तो चलेगा पर मेरे सोने के साथ भूगी तो अपने गलती का दुख इसे है इस पर माफ कर दीजी सुनो महबत करना गलत नहीं है अपने बुजरुगों को नहीं बताना गलत है बुजरुगों का दिल सोना होता है करोड़ों देकर भी नहीं खरीच सकते जितना बड़ा दिल इस घर में है शायद उतना बड़ा दिल किसी इ में नहीं मिली यह लड़की तुम्हें कैसे मिल गई वैसे भी इस घर की लड़की को तुम कैसे जानते हो एक समय था जब मैं इस घर में काम किया करता था उसी कारण मैं इस लड़की को लेकर रहा है इस घर का और मेरा क्या रिष्टा है बड़े साहब जानते हैं सुनो मेरा सोना खराई सेली मेरे पास वापस आ गया मेरी वज़े से यह आया है ऐसी कहानियां गढ़कर सेटेलमेंट मत करना अब मैं चलता हूं जब भी आपको मेरी जरूरत हो मुझे जरूर बुला लीजिएगा मुर्ली क्यों बुला रही हो उसे गला दबा दूंगा मेरे प्यारे भाईयों और बहनों बीवियों ने मारकर भले हैं बगा दिया हो टेलरिंग मशीन चला कर हम अपनी जिंदी की जिए रहे हैं पैसे में हम लोग अन्धेरा बैंक के महरबानी से आज हम इसकी सालगेरा मुना यहीं देगा तुखा लोगे क्या हमारी बीवी हमारे पास आकर सुनिये जी हमें अपना लीजी ऐसी गुजारिश करेंगी फिर भी हम लोग जाहें के नहीं यही हमारा वादा है सब के सबस्क्रेश करें तुम गणा है तुम गाला लिबास पहन कर क्यों आयाoo यही हो बोच्छ रहे हो सहाग़ात की दिन यह लिबास काई सारूला ह। कैसे भी हो सुहाग रात के दिन हम ऐसे ही लिबास पहनते हैं यह ना कि मैं हमेशा फैशन बदलती रहती हो एक जैसे कपड़े नहीं पहन सकते कपड़े वो होनी चाहिए जो हम पर जच्छते हो जच्छने के लिए काला लिबास पहन कर आओगी क्या अंदर जाओ और सफेज सा मैं जाओंगी जाओ थैंक वेरी मच मेरे कहें मुताबिक आप आप आगई जैसा आपने कहा था वैसा तयार किया है कहां से हो तुम्हारा नाम क्या है यह बीवी को छोड़ने वाले तुम से क्या मतलब कुवार यंग और यूथ हम बात कर रहे हैं आपस किस ने कहा किसके शा हो गई है क्यों रहे अंजान लड़की को देखर उसे कुछ ज्यादा ही बात कर रहे हो तो तो फ्लेश बैक में जैसे तुमने इससे शादी कर लें हो शादी के बाद तुम दोनों में जमी नहीं से तुमको इससे चोड़ दिया हचा आईए आईए प्लीज का रहे हचा यह अबर आखिर आई क्यों है फ्लेश बैक बता नहीं सकता आगे कदम रख नहीं सकता यह बटला मामूली नहीं है जल्दी सेट कर लेगा यह बिल्कुल गलत है पापा यह जूला-जूल कर शराब पी ना जोक मत बारिये करोरपादी के बेटे के पास सूट-बूड के अलावा नहीं दूंगा तो बाहर चले जाएंगे तो चले जाओ अरे तुम चुप करो कुछी दसाजार तो अधार दीजिये ना मैं फिर लोटना दूंगा यह बताओ टूथ पेस्ट है क्या मुसीबत है यह लिजे पापा पेस्ट डखकन खोल कर इसे दबाओ पेस्ट बाहर आगया पापा अभी बाहर आए पेस्ट को अंदर घुसा दो ना बाहर आया वह पेस्ट अंदर कैसे गुसेगा वैसे तुम्हें दिये पैसे लोट कर आएंगे क्या चलो निकलो अश्ट लक्ष्मी देखो मेरी बेहन आ गई सब देखो है मैंने तुम्हें देखने को कहा तो आखे भाड़ कर देख रही हो आखे बंद करके देखो नहीं तो नजर लग जाएगी अरे बेहना यह सभी हमारे कॉलोनी के लेबर्स नी भाया नेबर्स कहते हैं है तो बर्स ही के मेरी बेहन कैसे है सिर्फ देवी की तरह नहीं लक्ष्मी पार्वती सबी का मिला रूप है देखो तुम्हारे आते ही कैसे खिलूटी है बेटा तुम्हा रहे हो इस खुशी में हमने ये सब कुछ किया है क्या चाचा जी हमारे लिए इतना खर्च कर दिया अब तक कुछ भी नहीं हम सभी का साथ दिया है तुम पर हम इतना भी खर्च नहीं कर सकते यहां मारा अपने चाचा जी तुम यहीं रुकना मैं खुद अपने हाथों से नजर उतारूंगा कॉलोनी वालों ने मिलकर इन भूलों से तुम्हारे इस्तकबाल का इंतजाम किया है नीचे उतार जाओ बेटी भाई नजर वहां पर उतारेगा आप उत्रो ना चाचा जी आप सामने सहरी है ना बहन तुम उतार जाओ वेल्कम टु आवर कॉलोनी आजाओ बहन सॉरी बेहन स्वारी हटीछ और चाचा जी इधर के नजर उदर के नजर घर के नजर बाहर के नजर मेरी नजर उठो उठो चलो चलो जा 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 आओ बेहन वेटा मुर्ली नहीं तुम्हारी बेहन कि अरे कालेज को से अरे है... नमस्थे मेडम नमस्थे बेहन प्रिंस्पल जी नमस्थे करो नमस्ते मैडम नमस्ते मॉरली हाँ तुमारी बेहन हाँ मेरी ही बेहन है रूप में महालक्ष्मी पढ़ने में सरस्वती कहा था ना बिल्कुल वैसी ही है हाँ पर इसकी क्लास फिफ्ट फ्लोर पर है और यहां लिफ्ट भी नहीं है मैं हूँ ना मेरी बहन के लिए मैं ही लिफ्ट हूँ आओ बहन भाई ये सी फर्स्ट एर क्लास में जाने वाली सीड़ी यही है इस लड़की को ले जाओगे क्या हां लड़की बढ़िया है मैं उठा कर ले जाओ क्या उनसे पंगा मत लो भाई आपकी बहन की क्लास इसी तरफ है क्या हो भै क्या हुआ चाहिए है क्या हुआ है आट में यहाद नहीं है यार कैसे घूर कर देख रहा था काऊने बेर वो देखो ना अभी दिखाता हूं सब्सक्राइज प्लीज कम इन रानी तुम वहां जा कर बैठो ओके थैंक यू मैं शाम को आऊँगा तुम फिक्र मत करना थीक है जलता हूं मेडम कर दो कि मुरली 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 क्या है अपनी बहन को किस कॉलेज में दाखिला कर वाए था पता है तुम्हें मुझे कैसे नहीं पता होगा पितराजु कॉलेज पितराजु कॉलेज यह जान कर सब सोच कर जान कर ही करवाया चलो काफी पीते हैं अरे जरा रुको भाई देखो मुर्ली उस पित राजू के बारे में तुम अच्छी तरह से नहीं जानते हो इसलिए शाय तुम बहुत बेफिक्र हो किया थे व्हां हो युल शार, क्या सबसे चार खित जा खॉब ड्यूज। झाल से नहीं दान ज Israelis तरह अच्छी तरह सत्तां अरा जान के दाल किお ख़ते हुब व्हां को दो शबर को तो यह हुब वुल ए जलर मैं का उन्हों जानता है क्या पित राजू पित राजू कान की बाली वाला पित राजू क्या बकरा है तुम कोई बहुत बड़े बादशाओ क्या बागी के कैदियों के तरह चुप चाप ये लिबास पहन कर कोठी में बैठ जाओ ज़्यादा होश्यारी की तो है दो हजार करोड के माली को तुम है यहां जो दोसो कैदी है न तुम भी उनमें से ही एक और मुझसे जिसने बंगा लिया वो इस कैद खाने से जिन्दा बाहर नहीं कया अंदर होंगा या तू उपर जाएगा दखते है बापरे क्या हुआ इमानदार ओफिसर है ना करजे की मार सहने पाया खुदकुशी कर ली करेक्ट अरे मलीका अब मेरी बहन मलीका पता नहीं जब मैं आई तब वो यहां नहीं थी नहीं थी क्या तुमने उसे देखा नहीं देखा सुनो भाई मेरी बहन मलीका दान्स क्लास में ले जाने हैं कहा तो मैं खुद जाकर उसे छोड़ कर आ रहा हूं डान्स क्लास कहा है हुआ अरे मलीका अब क्या हो और ले क्रिश्णा मिला क्या नहीं भाई हम भी उसे ही तलाश रहें अरे मेरी परेशानी तो समझो इतना नाम है इतना पावर है इतने करोड की ज्यादाद होते हुए भी मैं इस जेल में सड़ रहा हूं इस जेल में आपको कितनी तकलीफ है हम जानते हैं भाई अरे जानते हो तो क्या उखाड लिया पागल होगि आप नहीं जानते लॉयर जी मेरेत इन भाई हैं फिर किसी कामकई नहीं कि रहें दुबारा आउंगा तुसके लाश का सात्या रही उन्यित्यानारast या भाव रोव कल बहन का बढ़ने है भाई नयों दोक्षबने चट्स्ती सेर्था कात शप्त्य दिस दिस्ति Channel आज बड़ी शद्दा दिखाए दे रही है पितराजू से इतना ड़ते हैं है लो रुख जाओ भाई का फोन है हलो हेपी बर्डे टू यू माई डियर सिस्टर ए निया जेलर आज सभी कहदियो को मेरी तरब से पार्टी यस सर्ट गोड़ हेपी बर्डे टू यू थैंक यू भाईया मालती केक के पास जाओ केंडल बुझाओ अब केक कट करो पहला टुकड़ा अपने करीबी इंसान को खिलाओ नाम के लिए भाई है इसके मुमें केक नहीं डौगी का बिस्किट डालो येस मालती पागल हो यो क्या तू इसे पागल पन समझ रहे हो मैं इसे प्यार समझ रही हूँ मूरली अगर साथ होता तो डाइरेक्ट लिप टू लिप किस देकर केक खिलाती नहीं है इसे लिए एक स्टूइन्ट के सामने परेड़ क्यों करनी है मैडम ये कॉलेज उनका है ये जानते हो कौन है वित राजू का बती जाए चूप चप खड़े रो क्यों मुह खोल कर क्या देख रहे हो गल्स एक एक करके आकर इंटो अडिक्शन दो नमस्ते जी आम सुभाशेनी एमेस्सी पीएजडी छे सुबह सुबह आ गई बुढ़ी जब उबर जाने का टाइम हो गया तब तु यहाँ पढ़ने के लिए भरती हुई है क्या मैं स्टूडेंट नहीं हूँ मैं तो प्रिंसिपल हूँ प्रिंसिपल हो क्या ठीक है तू साइड हो जा और कोई यंग लडी लेक्शनर होगी उसे आगे भेच इडियेट कौन है वो किस क्या वाक्ति है कौन है इडियेट डूंट यहाँ मैनस लेक्शनर की रिस्पेक्ट नहीं कर सकते तू मुझे लगा कोई जासी की लक्षमी होगी पर तू तो लंगडी है अगर जुबान चलाई ते जुबान खीच लूँगी भले ही लंगडी है लेकिन है गलत है भाई यह कॉलेज है शिक्षा और संस्कार का मंदिर और मंदिर में पाप करना गलत है ना दूद पीने वाले बच्चे के मुझ से खून निकलना अच्छा नहीं लेकिना दोस्त है ना देखा कैसे वापस गया देखा ना गिरने में ज्यादा वक्त नहीं लगता भाई अगर तुझे लड़ना ही है तो कॉलेज में नहीं अपना घर बता एरिया बता मुहला बता वहां चलकर आराम से लड़ते हैं ऐसी जगों पर यह हाथ बहुत घूमता है प्रिंस्पल मैडम सबको क्लास में ले जाईए चलो बच्चो अपने अपने क्लास में जाओ चलो तो जानता है मैं कौन हूँ पित राजू पित राजू का भती जा हूँ मैं और कौन है और कौन है पित राजू का हाथ भी कौन उसके चुकों पर फल रहा है और कौन उसकी चमचागिरी करता है उसका सिर्फ फुटबॉल की तरह उड़ेगा अब क्या हुआ भाई इतना खून देकर समझ नहीं रहे है कि इसी ने मारा है इसकी जान नहीं जाने चाहिए डोंट वरी इससे बचाने के लिए तो मैंने नहीं कहा ना यह मरना चाहिए ना जिन्दा रहना चाहिए जी कर मरना मर कर जीना ऐसा टीट्मेंट करो कि यह अखिर कार कोट निकलवा कर यूनिफर्म डलवा दिया कानून पावरफुल है मुख बंद कर हैं अज सेंटर से मिनिस्टर साब आ रहे हैं यह से लिए पहनना ही पड़ा मैं इसे अभी खबर बनाता हूं फिर देखना कैसे जटका लगेगे गुड मॉर्निंग सर सर एक बात करूं तुम बात मत कर बैतर सर सुब बार आ जो को किसने पता नहीं भाई मेरा भतीजा पता नहीं था इसलिए मारा ना पहले तो सिर्फ वार्निंग दिया था पता चलते ही सिर और मुप बोड़ दिया है मेरे भतीजे को मार रहा था तुम सब लाश की तरक्यों देख रहे थे हमने मुर्ली किष्णा को पूरे वाईजाक में मिलने का सवाली नहीं क्यों क्या जवाब दू मैं इसका यह सब अपनी मनुश शकल लेकर उसे ढूंड रहे हैं और यहां उसने आपके भतीजे का थोब दाखिला आपकी कॉलेज में लिया है वह अपनी बहन को पढ़ाने के लिए आया है या हमें उपर उठाने यह पता नहीं चल रहा है अगर उनके पीची-पीचे हम भी गए तो हमें भी जेल में रहना पड़ेगा समझे है हचा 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 को नहीं आगा मेरे पीछे अधाने उसे ख़त्म कर दूंगा ख़त्म कर दूंगा ठाशा है यह जो आप देखिया उसके वाइसे सच में अगर तू अपनी माबाप की पैदाईश है तो उसे मार के आ उसे जा आप अज़ ख़त्वर पार्वर था कर दूंग आप सबीजिए पाद्च में तर वे वे तो उसे ऊसे तो नहीं रहाँ है जोद्टर वे वे आउड़ पार्वे तो फार्वे एंगर्वेश्थ नावर रहाँ है ज़्छेश्व पिजिए आसे पिदारी क्वारी जींड़ाएं पिताल ले आसे इतने का दो, ताहा है र ही आवके पार जालो नो गाए चौब तो अधार है जैना, जैना, चौब चौब मेरी बेटी को छोड़ दो, में पैर पड़ती हूं, मत आरो हिंदे अजय को बढ़ोग! सकतू के जो, मैं इंगे जे सकासिह!! यहुट यह यह यह, high, । मारा यह! क्युछ सिंगे! से लिए! वोग प्राइ थ। तुकले तुकले काट दालो इसका विने के हुआ हमा बना मिचे चुकले शुकले जो जूआ है याँ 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 हुआ बाट बाट अजा लोए है नो जो रेपक Rawl जो जो रेपक जो क्या हुआ है नो बनौ ए aik जो ए है जो खभा ow र buns jest almost leave ये लिजी बैना तुम्हे कुछ हुआ तो नहीं नहीं बैया अब कोई इस कॉलोनी में कदम नहीं रखेगा तुम लोग जाकर तेवहार का इंतजाम करो अब कैसा इंतजाम तेवहार शुरू भी नहीं हुआ पूरी कॉलोनी शम्शान बन गई कुछ बात मत करो किसी गुंडे से तुमने कॉलोनी को क्या बचा लिया हमारी मती मारी गए जो तुम्हें जगे दिया इतने बड़े लोगों से तुम्हारी दुश्मनी होगी हमने सोचा नहीं था और मर्द चोटा बड़ा किसी को भी देखे वगेर वो लोग बस काड़ते ही सुछा रही थे सबको अब बहने के लिए भले खाना ना हो आराम से सोने के लिए कम सिकम bent कलोंा वर नहीं पता हाता कि तुमहारे वज़र से हमारे उपर इतना बड़ा हमला होगा अब तुम कॉंड़ननाँ अब बस करो तुम पर भरester करे सामने तुम्हारे हाथ करके सबके साथ मिलकर इसका वहिश्कार करना चाहते हो क्या अब चाचा जी तुम रुको बेटा इस मुल्ली को क्या तुम साधराना आदमी समस्ते हो यह बड़े साप का वारिस है पूरी को रोने का जजमान है यह जानते हो तुम सबको पता चलेगा तो तुम सब लोग दूर रहोगे इसलिए तुम है बिना बताया यहां तुम्हारे साथ रहनेु के लिए आया तो तुम इसके यही खातेदारी कर रहे हो क्या यही है तुम्हारा संस्कार और इंजथ इस जट से मुल्ली से माफी मांगर गल्ती मान लो या पिर तुम सबी लोग ये कॉलोनी खाली करगे यहां से कहीं और चले जाओ जरूरत नहीं है हम खुद यहां से चले जाएंगे बहना आगे से इतने लोगों को दुख पोछाने के बजाए हमारा जाना ही सही होगा नहीं भ formats पिट राजू मामुली आदमी नहीं है मेरे बात तोसमो नहीं भाईएंगे मैं कहीं भिचा कर पढ़ सकती हूं भाईगे हम यहां से चले जाते हैं, प्लीज भाईया, हमें यहां नहीं रहना चाहिए, चलिए, बाइट टू किंगडम, इसे बेल नहीं मिलेगी, जेल से ही बार बार बलूगा सोच रहते, क्या, फित राजू, फित राजू, उसकी कैपिसिटी पता चल गई ना, बेल की पेपर से जेल किसने दिलाई, हाँ, सोवराजू, अपने पेशे की कबिलेत को दिखा कर, कोट में बहुत पहस कियोगी ना, तुमने, फिर जज का दिल पिगल गया होगा, और उसमें बेल दे दी होगी, यही ना, नो सर, वीक डेज में इनको बहुत मोशन्स हुए हैं, बेचारे आजी घर से बाहर निकले, तो फिर कौन है, हाँ, मेरा अजीज बाल को ना नाइडू, अपनी पूरी ताकत का इस्ते बाल कर दिया होगा, आप जब से जेल गयें, तब से फोन नहीं उठारे, आपकी अजीज, तो फिर कौन, MLA, नहीं, MP नहीं, मिनिस्टर, बिलकुल भी नहीं, तो मसला ये हैं, हम इसी लिए साइलेंट हैं, तुझे बेल दिलाने वाला मंदिर का भगवान नहीं है, तेरे दिल में बैठा ये यम्राज है, सही कह रहे हैं, इनका एसान मानिया आप, नमस्कार जी, है, जेल में रहकर ही मुझे मरवाने के लिए, प्लैन पर प्लैन बनाया न, तू वहाँ, मैं यहाँ, है, क्यों चाहिए ये मौत की कबड़ी, मज़ा नहीं आया, face to face, hand to hand, dare to dare, डिरेक्टली यहीं फैसला करते हैं, है, कितना दम है तुझ में ये देखने के लिए, जेल का दर्वाजा खुलवा कर तुझे बाहर लेकर आया, है, मार मुझे, आखे फाल कर क्या देख रहा है, अगर दम और जिगर में हिम्मत है तो आजा, पेल में डाल के उबालूंगा, कमीना कहीं का, है, चौबिस घंटे में नहीं टपकाया तुझे, तो मैं पित राजू नहीं, तेरे सामने खड़ा हूँ, फिर भी तुझे चौबिस घंटे का समय महाँ रहा है, अरे तो मर्द भी है याप, तुझे चौबिस घंटे का वक्त चाहिए न, आज से नौरातिर शुडू हो रही है, तुझे पूरे नौ दिन का वक्त दे रहा हूँ, इन नौ दिनों में जि कौन सा टुकड़ा कहा कहा है, ये पता करने में भी एक हफ्ता लग जाएगा, मुझे क्यो मार रहे हैं, उनके डालोग पर मेरी जगे जो होगा यही करेगा, वो आपको ललकार कर जा रहे हैं, करो ना उनके साथ, बॉल्ज मेरे कॉलर्ज में मेरे दुश्मन को सीट क्यों दी तुमने, उसके आपके साथ बहुत अच्छे तालोग आपके उसकी बहन कहा है, कॉलेज गई है, मेरे बिना कही मत भेजना कहा था न, मैंने मरा किया था, पर इंतिहान देना जरूरी है कहा रही थी, तुम्हें से खोच आकर छोड़ कर आई, तुम्हें तो क्या है, सर, में फिगर सामदे रख करके साइट फिगर पे गोली क्यों चलाया, वह आपके छोटे बाही ने चलाया, क्या किया तुने, बोल क्या किया, उसकी वज़े से आपने जेल में जाहन्यूम जेली थी न, इसलिए मैं जो प्लाइन किया था, उसके छोटकर तुने अपना प्लाइन क्यों गुचले है भीच में, इसमें क्या जानता है, अगर आप उससे नहीं जानते हो, तो उस दिन आपके सोनी को आपके घर तक लागर क्यों छोड़ा उसने? उसी ने तो कहा था ना, मेरे घर में नौकर का काम किया है उसने, देखिए, हमारा बहुत बड़ा खांदान है, रैम दिल है हम लोग, बहुत सारे ड्राइवर्स को हमने आसरा दिया है, उनमें से एक इंसान वफादारी से हमारी बेटी को हमारे घर तक ले आया, तो वो रिष् रिष्टानी है क्या, इस मामले में अगर बात करेंगे तो तुम्हारा मेरा भी कोई रिष्टा नहीं, कि बात कहते हुए तुम्हें शर्म नहीं आई, किसी के डर से क्या तुम अपने सगे भाई को भाई नहीं कहोगी, अगर वो दस बातें बोलता है तो नौ बातें तुम् मेरे भाईया नहीं है तब मेरा कलेजा कैसे पट रहा था, मुझे कितना दर्द हो रहा था आप नहीं जानते, उनको यहां आने से रोकने के लिए मैंने काओ वो मेरे भाईया नहीं है, जब से मैंने भाईया बुलाया तब से उनकी मुसीबत शुरू हो गई, जब मैं नहीं तब उनके जिन्दगी कितनी कुछ हालती पता है आपको हर महने भले हमें तंखवादेर से मिले लेकिन तुम तो हमेशा वक्त पर हमको पैसा देते हो इसलिए तो कभी कभी नौकरी जोड़के तुम्हारे साथ ही रहने का बन करता है आपने मगवाया तो कैसे नहीं लेकर आता अभी हुआ है दादी यह लो आपका नया चश्मा इसकी क्या सरूरत है तो मेरा अच्छे से ख्याल रखती हो ना जब बाप यहां पर रहें तो दादी का क्या काम पहले पिता मा था मा नहीं रही इसलिए पापा पहले का मेरी शराब हाँ भाई कैमरा लाने को कहा था ना यह ल जानती हो कॉलेज में बहुत सारी फीस लगती है यह लो बहना पैसे जाओ आज की कल की सब फीस भर देंक्स बैया अरे रुक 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 कहा ले जारी है इतने पैसे अरे दादी कहा जा रहा है एरी बात तो सुर इस घर के सारे किरदार निपट गए हो तो अगर मेरी चीज भी मुझे दे देगा तो यह किरदार भी निपट जाएगा जब देखो दूद पीते बच्चे के जैसे रोते हो अरे वाह असली बेटे हो मेरे अगर दूसरा जनम मिला न तो मैं तेरे पेड से जनम लेना चाहूंगा हलो यह पानी किसके लिए है मुर्ली के लिए है वो कुछ नहीं बिटा मैं वो गर्म पानी क्यूं इतनी ठंड में गर्म पानी क्यों चाहिए थंडे पानी से नहाने से जिसम मजबूत होता है थंड को ठंडी काटता है थंडे पानी कि तुम्जे आदत है उसी से नहा लूँगा दोसा कहा ले जा रही हो मुरली के लिए ये मैंने अपने पती के लिए बनाया है अच्छा इस दोसे पर क्या तुम्हारे पती का नाम लिखा हुआ है बेचारे को भूख लगी होगी क्यों इतनी सी भूख से मर जाएगा क्या वो पैसे भी कौन सी बड़ी नौकरी कर रहा है जो से दोसा खाना है उसी से हम लोग सब खा रहे है न तेरा पती जो कमाता है उससे तो बस तरे फूल ही आते है और कुछ नहीं मेरे पती कम से कम मोगरे के फूल पर ही खर्च करते हैं वह तो सारे पैसे उन लेबर पर खर्च कर देता है और जो भी चिलर बच्ते हैं वो लाकर हमारे मुँपर फैकता है तो उसकी आर्थी मुझे तेरी मुझे नहीं लगना है बता नहीं उसकी रगों में किसका खून है जो हमेशा बस दूसरों के बारे में सोचता है यही तो खूबी है उसके अंदर खूबी है तो हाठ पहनाकर हाठ जोड़ो मैं नहीं बनाओगी उसके लिए तुम क्या बनाओगी मैं खुद बना देती चुप रहो, अगर एक शरब दौर का तो गरम-गरम तबा मुझे चिपका दूगी तुम्हारे ले आओ, दोसा दो मुझे हाँ देती हूँ, दोसा नहीं, चाटा देती हूँ तुझे कहा गया वो बिचारा? कौन? अरे, मोरली और कौन? जब मेरे पास शराब होती है, तब सभी अपने हैं, और जब नहीं होती है, तो कोई सजा नहीं अरे, वो इस घर का बेटा नहीं है, फिर भी हम सबके बार में सुचता है, हमें भी तो उसके बार में सूचना चाहिए न क्यों मा मैं भी तुम्हारा बेटा हूं मेरे बारे में भी कुछ सोचो न जब शरॉब पी रहाँ तो फाल तु बाते मत करो उतर जाती है तुमसे बात करना मतलब जी का जंजा यह तुम्हारी यह मुझे क्यूं कह रहे हूं जाओ यहां से जब देखुट तब ठूसता रहता ह तुम्हारे पहर पकड़के माफी मांग लेता पर ऐसा नहीं हो सका साहब जब ऐसे रोज दुखी होते हैं तो मुझसे देखा नहीं जाता है सिर्फ हर रोज नहीं हर पल इसी दुख में रहते हैं पहली बहु को उन्होंने अपने हाथों से दूर कर लिया तो दूसरी बहु दादा जी को तुम्हारे हाथ की कॉफी पीनी है दादा जी कॉफी मेरी जान है यह हम सब की जान है सुनिए लॉयर जी बुरा मत मानिएगा पर यह हार तो चुहें के दुम जैसा है मैं जो लाया हूं इसे देखिए हाथी की दुम्हारे आप चुब बैटो देखो वह आ रहा है मैं सच्छा ही कह रहा हूं तो मान नहीं रहे वह देखिया आगे क्यों नहीं कलेक्टर कैसे हो अच्छा हूं सब्सक्राइब क्या बटन को मार दिया आपने इसे कहार पहने के लिए सर नहीं जुकाते है यह बात क्लेक्टर को पता नहीं है हार पहनाने का तरीका नहीं पता इसलिए डर रहे हो उन्हें कैसे पहनाना मैं जानता हूं मैं जानता हूं सर आप बिना सिर जुकाए हार पहनेंगे यह ला जा वेलकम टू वाइस आकसर अभी क्यों मारा बाई से हुचा कोई निकल सकता है खुश रहो सब सही है ना सब को सही है है बेटी मलिका के पहले निर्ति के मौके पर साब गरीबों को सौ एकड़ की जमीन दान कर रहे हैं ठीक रहने दो तुम मलिका का ध्यान रखना मैं भी आता हूं क्यों चाचा सामने आओ या बीच में आओ इतने जल्दी केसे पता चला हम आ गए हैं क्यों आए हो मेरे पूछती जा रहे हैं क्यों रूठ के क्या कॉंड़ापूर बीच के पास जो सौ एकड़ की जमीन है वो ये खरीदना चाहते हैं वो तुमारी है लेकिन मुझे चाहिए वहले ही तुम देना ना चाहो तुझे फोन पे ही कहा था वह जमीन हमारे इंडस्टी में काम करने वाले वर्करों की है उन्हें ही बाटूँगा और अभी बाट भी रहा है एए मैंने कहा था ना चाचा नहीं मानेंगे नहीं मानेंगे नहीं मानेंगे ए चाचा तु सिद्धी है मैं घमंटी हूँ तु मानेगा नहीं मैं छोड़ूगा नहीं साफ टाइम वेस्ट दम की दे रहा है मार डालेगा क्या तो मार ना बुझे हुए चिराग कितर रहो मार डाल सच बात है बुझे हुए चिराग को आखिर मैं एक में बुझाओं मोले राजू उस चिराग को ले करा यह मेरी पोती है मेरी जान है जब उससे दर्द होगा तभी तुझे दर्द होगा क्या हो इस्टेश चों कर निकली हो क्या थे लाइव शोर अपर अभी आज़ी आज़ी लोने के बाद दस्तकत करके बेश देना अगर ना अगरा पूरा खाला असर बेख पार पे होगा ऐसे कि चला रहा हो जैसे कि जान चली गई आखिर हुआ क्या है बहन फिसल कर गिर गई अगरा पेर निकाल देते हैं इतना दुख्य होने की क्या जरूरत है क्यों बहुत हो जाएगा उनकी बातों पर ध्यान मत दो चलो होस्पिटल चलते हैं क्या ओवर्यक्ट कर रहा हो मैं कॉलिज जाने से बच सकूँ हाँ इसलिए तो इतना बड़ा नाटा किया मैंने पर तुम तो जादा अच्छा करते हो चलो अब बस करो यह सब क्यों बेटा तुम्हारा प्यार इन लोगों के लिए जहर बन गया है ना कोई जहर वेर नहीं वो तो छोटी बच्ची है उसकी बातों का बुरा थोड़ी बानूंगा मुरली हाँ चाचा क्यों बेटा तुमने खाना खाया क्या भूख नहीं लगी है चाचा निम्बू डालकर तुम्हारा पसंदीता चावल का पानी पी लो चावल के पानी के लिए तो तैयार हो तो चाचा सिंगापूर से आने वाला जहाज अब तक आया क्यों नहीं अरे उस बना होगा ऐसा कुछ नहीं है चाचा पहले घर उसके बाद हम ठीक है बेटा कैसा बना है बहुत अच्छा है चाचा शायद मां का दूद्ध भी ऐसा ही होता होगा यह यह बैरहमी है ना इंसाफी है यह बॉटल ऊपर लटका दिया पिये भी ना कैसे खाऊ है गांधी जैंती है ना खरीदनी चाहिए ना पीनी चाहिए खरीदने के बात पता चला इसलिए आज हमारे घर में शराब बंद मगर बंद क्यों गांधी जी ने तो आजादी दिल आजादी का गलत इस्तेमाल करने के लिए गांधी जी ने नहीं कहा था अच्छे से जीने को कहा था अगर इतनी ही जरूरत है तो बोतल को देखो और आराम से खाना खालो गैर में मदिरा बंद कर सकते हो ब्लैक मार्केट से मैं लेकर आता हूं अभी कहा जा रहे हो तुम सारे दर्वाजे बंद कर दो अगर मुझे पता चला कि इन्हें किसी ने शराब बेची तो शहर के सारे शराब के दुकान बंद करवा दूगा इतना जुल्म डार है अपने बाप गांधी जी के लिए अपने बाप को खुद से दूर कर रहा है मेरा दीवक्त आगा तब बताऊंगा जाजाओ तुम्हारा नाम क्या है अपना जी नाम तुम्हारा इतना अच्छा है ऐसा काम करते हुए शर्म नहीं आती है कौन सा नाम रखने से अच्छा होगा आप बताये वही नाम रख लोंगा इतनी हिम्मत की पुलिस वाले से जबान लड़ाओगे तुम गलत है सर बल्वान हो इसलिए नीचे वाले को मारोगे तो उपर वाला आपको मारेगा सर ओहो तो तुम हो इसके बॉस सिर्फ इनका ही नहीं पूरे राज्य की जन्ता का बॉस हूं मैं सुन लिया ना यह बखवास में क्यों सुनू बे फिर से बे कहा गिनना शुरू करूंगा तो एक बोलने से पहले ही उठ जाएगा तुम इतने लोगों को मार नहीं सकते लेकिन अगर मैंने मारना शुरू किया तो नीचे से गैस लीक होगी स्मगलिंग करते हो और तुम में स्पैलिंग मिस्टेक सर बड़े बड़े लोग जब स्मगलिंग करके देश को बेच रहे हैं तो उनका माल चुरा कर वह हम जैसे लोगों में बाट देता है यह इसका केरेक्टर हमारे डिपार्टमेंट में पकड़ा हुआ आदा स्मगलिंग केस मुर्ली नहीं तुम बहले कितने किस्से कहानी मुझे सुना लो इस वक्त मुझे अपनी ड्यूटी पूरी करनी है वह सुटकेस दो मुझे जल्दी करो स्वामी जी की यह मैंट है सॉरी ड्यूटी करते हुए बहुत केरफुल रहना पड़ता है स्मगलिंग सूटकेस में ही नहीं सर बलकि बाहर भी चोरी करने वाले हार्बर में घूमते रहते उन पर भी अपनी लाठी उठाई है सर लाठी नहीं वक्त आने पर गोली भी पैदा होते ही आया आय विल सी यू अरे बापरे लगता है डी सीपे के दिल पर चोट लग गई वैसे बेटा इस ब्रीफ केस में अयपा स्वामी के कपड़े कैसे आये ब्रीफ केस बदलने के लिए अंदर ले गया तभी पुलिस को आते देखा और बिना बदले लेकर आगे भगवान ने अशिरवाद दिया और देखो मैं बच गया गलत फहमी हुई है मुझसे पंगा लेने वाला कोई बच कर नहीं निकला कितने सालों के बाद मिला है शराब ज़्यादा हो गई थी इसलिए उल्टी कर रहा था मैनरलेस फैलो गुड़ेवनिंग आई जी जी गुड़ेवनिंग नमस्ते गुड़ेवनिंग पितराजू कहां है हमारी बहु वह देखो रिष्टा ते करना है बोलता तो शरम के बारे नहीं आती इसलिए पार्टी बोलकर लेकर आया मैं मेरा बेटा भी वैसा ही है लगी को देखने के लिए बोला तो शरम से आया ही नहीं है ओए फोटोग्राफर सार उस लड़की की तस्वीर ले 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 इसलिए हो गई हुँ ना इसलिए मैं जिन्दा हुई या मर्गे किसी को नहीं पड़ी पड़ी है क्या किसी को अरे मां चिलना क्यों रही हो बाहर अगर किसी ने सुन लिया तो सोचेंगे घर की लेडीज शराब पीती है इज़त चली जाएगी मेरी पीकर आओ और बगपक करो हम सब के लिए देन रात एक करके मेहनत करता है वो मुरली अब उसके शादी करवा देनी चाहिए इतना भी होश नहीं है किसी को इसलिए अभी अभी मैं एक लड़की को देखकर आ रहा हूं क्या तुम हाँ मेरी बात पर भरोजा कप करोगी गोर से देखो फूल बॉटल की तरह च क्या दादी इतना चिला क्यों रही हूं अरे मुरली तुम्हारे लिए रिष्टा है बेटा होने वाली बीबी की तस्वीर तो देख लो तुमने देख लिया ना काफी है अरे यह तो अपनी दुन में ही रहता है वाह एकदम परी जैसी दिखती है बिलकर हाँ दादी एक पर दिखाओ क्या तस्वीर मैंने कहा तब तो नहीं देखी बात वो नहीं है तो अरे जाओ देने को कहा ना अच्छी है ना जो जो भी लल्लों क्यों बाई मेरी और इस लड़की के जोड़ी कैसी लगेगी कमाल की कुछ भी को हो बैटा हम लोग तो क्लास से बड़े हुए है और यह लड़की मास से तेरे मामा का मुझ भाई इस लड़की को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम्हें जल्दी से अपना गटा बदल चांद चाइए यह साड़ी बेहन के लिए कैसी है तुम्हारी बेहन के लिए खरी चुके हो काफी है अब अपने लिए सूट और सूटकेस के हमें क्या जरूरत है भाई भाई अपनी बीवी नाइस जो जो भी ललो अरे चाचा जी यह एकदम से हां यह तो यहीं आ रही है य यह लड़की तुम्हें फॉलो कर रही है सच कह रहा तू अभी तुम बिल्कुल कमजोर मत पड़ना जवान उमर है ना जब जवानी जलकती है तो ऐसी लड़किया हमारे पीछे घुमती रहती है सुनो अपना स्टाइल बदल लो अब बिल्कुल स्टाइल बदलना पड़ेगा क्या हुए भाई भावी ने देखा नहीं क्या समस्ति है वह अपने आपको समस्ति क्या है कैसे जा रही है वह देखो क्यों रहे वह मेरे बारे में क्या सोचती होगी वह क्या सोचती यह तो मैं नहीं जानता भाई पर मैंने एक बात सोची है क्या सोची आपको देखकर उचलकुद करने का मन किया है अरे ओ कमीनो बेकार का सेटप बेकार का बैकप मेरी पहचान भिगार दी इसलिए वह गई च जाएगा चले कर जाएगा चला गया यह तो देकर गया है तुम्हारे पास तो देखे नहीं गया है तो देती हुआ यह यह बगत अच्छा है क्या दीदार हुआ भाई लड़की आ रही है जो जो भी ललो लगता है अपनी होने वाली बीबी को भगवान और मंदिर बहुत पसंद है उसे भगवान नहीं तुम पसंद हो इसलिए आई है अरे भाई जरूर वो लड़की तुम्हारे लिए ही आई है उस दिन शौप में हैंड दिया था ना केसे पता चला आप यह से बातें करते हों भाई रात रानी पूल कहां है यह साप को बोलना परता है क्या दे रीमत करो या यह या आ कि खालू हवा या आपके हमने सब कुछ देखा भाई मैंने पहले देखा था पर बोला नहीं जो जो भी लन्लोजो तुम शोब्हें लाओं में चावल का पानी ऑड़े बाई नित नमें चावल का पानी अरे बढ हो टल में चावल के पानी को सूप कहते हैं रहे सूप जो भी हो चावल का पाइड लेकर आओ जाओ तुम लोग खाओ सर-सर बहर का खाना अलाओ नहीं है सहुत तेरी तो यहां से पारसल ले जाकर बाहर खा सकते हैं तो बाहर से लाकर यह क्यों नहीं खा सकते जो मांगा है वह लेकर आओ आना भाइ चाचा मेरी वाली लग रही है न मुझे खुछ नजर नहीं आ रहा है तु खुद ही देख ले बेटा क्यों अंजी यह मेरे लिए आई है न क्या हुआ बताओ कैसे अचानक आई तुम आगे चलते हो वह पीछे आती है तुम पीछे रहते हो तो तुम्हारे आगे चलती है दोन क्या सोस्ती हो तो मेरे मुटालिक बताओ क्या सोस्ती हो मेरे मुटालिक क्या वा अंजान बनकर क्या देख रही हो बैठो बैठो क्या चापारी हो च्वेंगम थुक दो क्या हुआ दर गई क्या घवरा रही हो न मैं तो आम लड़की पर भी हात नहीं उठा था फिर तुम मेरी होने वाली हो दरो मत कुछ खाओगी क्या नहीं सुनोगी क्या सुनोगी तुम हो कौन है अरे तुम्हारा होने वाला और मुझ रहे तुम्हारे सासुर जी नहीं बताया मेरे साध्य नहीं बताया तुम्हारे थीक है लेकिन यह कपड़े कैसे लगता है दीवार पर कोई पोस्टर लगा दिया ऐसे पोस्टर की तरह शरीर पर चिपचने वाली ड्रेस मुझे बिलकुल नहीं पसंद अच्छे से ठीका तुम अभी छोटी सी चोटी में मोगरी का फूल लगा कर पती जब बगल में आकर रोमांस चालू करे तो सर जुका कर सुबह होने तक जो जो भी लल्लो समझो ओढला करे तुम मुझे पसंद आगए मैंने घर में बता दिया मैं तुम्हें पसंद आया ना तुमने घर में बता दे ना नहीं बताया कल तुम को खुद मेरें भर आ भर आ कर बता दे ना प्यार से बोलने की photom बस ओडर करो देखना सुबे तक कैसे तयार होकर आता हूं नहीं समझी पहन कर इतने हैंसम लगोगे यह मुझे पता ही नहीं नहीं पहने या मूझ को ताओ दे यह पहनने और ताओ देने वाले पर होता है बहुत तारीफ हो गई नजर लग जाएगी लाओ पहले काला टीका लगा देख लिया तुम्हें तो समझो शादी होई जाएगी चलो अब निकलो क्या वह भाई इतना सचच कर कोई तेवहार बनाने जा रहे हो क्या कहा जा रहे हो लड़की कौन है अपनी वाली कौन है लगता शराब पीने से दिमाग हो गया तुम्हारा भूल गये तुमने लड़की का फोड़ो दिखा कर भईया के हाथ में कर्रेक्शन दिया भाईया न चलप रही है अभी मैं जो जटका दूंगा उससे यह तडपने लगेगा असल में लड़की कौन है मैं नहीं जानता तेरी तो यह क्या तुम ही तो तस्वीर लाया था पर लड़की को लाया क्या बड़े बेटे के स्टूडियो में जाकर क्वार्टर के लिए 40 देने को कहा था 40 पैसे भी नहीं दूंगा कहकर डार्क रूम में चला गया अरे तेरी जिंदगी डार्क कर दूंगा यह कहकर फोटो लेके आ गया इससे बदला लेना था मैच बराबर होने के लिए मैंने इसे तस्वीर दिखा दी यह क्या किया तुम्हें अच्छा इसने क्या कम किया था उस दिन गांधी जैन्ती के दिन लाई वही शराब की बोतल रसी में टांग कर तरसाया था मुझे इससे लिए मैंने भी तस्वीर दिखा कर तरसा दिया सही किया ना टिट फॉर ट्रैट शराब के लिए तुमने बदला लिया बेचारा जबसे तुमने वह तस्वीर दिखाई है यह खुआब की दुनिया में जी रहा है भाई को दोखा देना महापाप है चचा इतने सानों क बात को खुशी मिली थी उसे उस लड़की के साथ जीने के खुआप देख रहा था और तुमने सब कुछ बरबाद कर दिया ठीक है ठीक है हम बहुत सारे खुआप देखते हैं सारे खुआप थोड़ी पूरे होते हैं वो लड़की कौन है पता नहीं मैं पीछे पड़ गया अब मैंने उसे बहुत कुछ कह दिया लड़की है उसे बहुत परिशानी हुई होगी मैं जाकर उससे माफी मांग लेता हो कौन है ये जाने बिना कैसे ढूंडेगा उसे पापा पापा मेरे फोटे स्टूडिय आकर फोटो लेकर आये थे क्या तू कौन होता है जो क्लोज के आये तो वाईजाक के लोग थाठर कापने लगेंगे मां से बुलंद आवाज है चुप करो मेरी जान खत्रे में डाल दी उनका फोटो गुम गया कहूंगा तो पित्राजू के लोग मुझे वक्त पर अगर उन्हें फोटो नहीं मिली तो पता नहीं तेरे साथ क्या होगा क्यों हमारी सिंद्ग्यों के साथ खेल रहे हो ठीक है वो लड़की कहा है कि नमस्ते जी नमस्ते जी कौन हो तुम नाम मुटली कृष्णा गाउं है बैसाथ एरिया हारबर अरे बात तो सीम की तरह कर रहा है यह सोचना मेरा काम नहीं है वैसे ठान लिया तो बन भी जाओंगा होसला बड़ा बुलंद है तुमारा ऐसा जजबा हम लोग में नहीं है हमारे भायों को भगवा ने दिया यह होसला कितना होसला है न कलेजा उसका डबल है कानी मत सुना किसलिया यो और किसलिये भाई नया दुला लग रहा है आशिरवाद मांगने आया होगा यह आशिरवाद और दुआ उपर वाले ने बहुत पहले दे दिया है तो पिर क्यों होया है चंद चाहिए क्या सफेद लिबास में कृष्ण की तरह वर्दान देने वाला लग रहा है हमसे चंदा क्यों मागेगा तू चुप करेगा क्या सच हमेशा कड़वा होता है हम आएं माफी मांगने के लिए माफी किस से और किस लिए वही सर आपके घर में पपीते की तरह हरा सा पीला सा सेप की तरह लालम-लाल है ना एक लड़की उस लड़की को अपनी होने वाली समझ कर गलत फहमी भी थी लड़की वो दिखें वही लड़की है उसे जिसे अपनी होने वाली समझ कर कुछ जादा ही मैंने बोल दिया था माफी मांगने से जो गुना हुआ है वो धुल जाएगा गलत फहिमी में मैंने जादा कह दिया और तुम्हारा दिल दुखा दिया और मैं अपनी गलती मान रहा हूं तुम किसी और को ढूंड लेना सर मुझे लगता आप इस लड़की के भाई है इसलिए आपसे भी कह रहा हूं माफ करना गलती हो गई हां गलती तो हुई है तुसे इससे बात करके हमने गलती की इसे मार दिना चाहिए तो भाई गेट बंद करके इसे मार डालो आसा डोसा अपड़न बढ़ा ऐसा बनाएंगे क्या भाई इसका इस्तिमाल हम लोगों पर करोगे महा भारत में श्री कृष्ण गीता सुनाई थी यहां मुरली कृष्णा लकीर खीचेगा लकीर पार करने वाले के चबड़ी उधेर दूगा जिसके अंदर हिम्मत है वो आगे आए सिर्फ फोड़ दूगा उसका कौन आएगा भाई ऐसी पावर देखने के बाद कोई नहीं आएगा वो उस पार हम लोगी इस पार आप जाओ भाई बताने आया था कि घलती हुई है तो तुम लोग घलती करोगे जमीन के कीड़े की तरह मसल दूगा झाल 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 शेर है वो शेर है सच कह रहा हूं शेर समझती थी शेर तुझे तब पता नहीं कहां का महा राजा समझ लिया था मैंने पर तुमने क्या क्या कुछ भी नहीं किया तुमने उसके भाईयों के सामने से उसे खीच कर ले आते ना तो शेर नहीं बबर शेर समझती छी यह क्या ब अगर उसे तेरी शादी होती तो तरह तरह के पकवान में लाकर खिलाती उसे अच्छा खाना बनाने वाली लड़की ढूंडू ना मंगल सुत्र पहनाऊंगा उसी लड़की को अपनी बीवी बना कर लाना पड़ेगा तुछे मुझे भी वही लड़की चाहिए दादी अब मै तो बीच में कोई भी आया मैं उसे लेकर ही आऊंगा हाँ हाँ है वाह देख अपनी गलती के माफिकल ही मांग ली थी ना तो आप क्या चाहिए तुम चाहिए मेरे पती के तौर पर तुम चाहिए सुनो जरा लगता है तुम जजबाद में बहकर आई हो नहीं जजबाद जगाने आई हूँ आई लाव यू अरे मेरी बात तो सुना जो जो भी ललो तो इससे प्यार कर लो मारे चोरे में तरने काई पसंद आया चोरी जब तुमने कहा कि हमारे घर आकर तुमने गलती कर दी है तो तुम्हारी अच्छाई मुझे पसंद आई उनका सामना कोई नहीं कर सकता इस गुमा पहा प्रे इतनी सारी कारे आ रही है देख क्या राइबे तुझे मेरी बहन चाहिए स्पैलिंग मिस्टे गुरू तुम्हारी बहन को हमारा भाई चाहिए मालती क्यों आयों तुम्हार पर कल तुम्हें जो दोसा दिया था वो काफी नहीं था क्या पर उसे जो दोसा चाहिए वो लेकर आई हो वो बंकर मज़ूर कहीं कि अपना एक अलग तरीका है ने चाचा अच्छे के लिए अच्छा बुरे के लिए बुरा इनसे पूछ कर देखता हूं यहां क्यों आए हो आखिर बात क्या है साले साहब है अरे तिरी आवकाथ ही क्या है हमारी हैस्यत क्या आ गए मेरे होने वाली पती से इस तरह से बात करने की हिर्मत किसी तो बढारा है अगर मेरी होने वाली को यह कहा तो जिस्म के सारी हटिया तोड़ दूगा थाहां च्छा जोड़ी है खूब लग रही है वो बंकर चुब दो कौड़ी के मस्दूर होके तिरी यह उकात हमसे मुकाबला करेगा तुझे हमारे बारे में पता नहीं है गाड़ी के टायर के नीचे चीटी के तरह मसल दूंगा देखेगा क्या अच्छा तुब बड़ी गाड़ी सुतर का राया है हम चावल का पानी पीकर बड़े हुए देखता हूं किसमें कितना डम है अंजी है है का रोको यह चावल के पानी का रहा है मजदूर का पावर यह होता है देखा न हमारे चावल वाले पानी के हाथों से तुम्हारी गाड़िया कैसे काप रही है देख लिए भाई मजदूर जिन्दाबाद अवाम जिन्दाबाद अब कार उतार दीजिए भाई जब तक उठाया वासर नीचे नहीं जुकाओगे तब तक गाड़िया नहीं उतरेंगी मजदूर को कम समझकर बैजज़त करने के लिए माफी मांगना होगा प्रत वाई मैं खोड़ी सी बात है सौरी बोल दो ना भाई है इसे ना यह करें आवो करें कैसे चले है लगता है यह रूक माने के नहीं हाथ दर्द कर रहा है कार को पाइनी में डाल देते हैं अरे रुको न, ये लोग रास्ते पर आ जाएंगे, बोल दो न भाई, सोच क्या रहे हो जल्दी से सौरी बोल दो न, क्यों, सौरी बोल दे क्या, कार चाती है तो जानते, हम सौरी रही बोलेंगे, क्या लगता है ये सिर्फ कार फैंकेंगे, हमें भी उढ़ा कर फैंक देंगे भाई लगता है नहीं मानेंगे हाथ दर्द हो रहा है कई हो तो पानी में फैक दे सब गाड़ियां सॉरी कहने का अंदास गलत है हाथ जोड़कर सर जुका कर तुम लोग अदब से बोलो माफ करने के लिए इतने सारे एक साथ नहीं आएंगे भाई थोड़ा कंसेशन मिलेगा दोबारा बात करोगे तो कनेक्शन कठ हो जाएगा बात करने का कोई फायदा नहीं यह जल्दी से सॉरी बोल दो उतार दो थैंक्स भाई कार उतार दिया ना अब हम यहां मनुष शकल लेकर खड़े क्यों है जब शादी पर बुलाएंगे तब आ जाएंगे चलो जल्दी चलो यहांसे चलो तुम भी उनके साथ जाओ मैं एक मर्द की तरह शादी के जोड़े में तुम्हें लेने के लिए जाओंगा कि शाबाश बेटा यह हुई ना बबर शेर वाली बात पितराजू के लोगों से माफी मंगवाना मतलब यह मुझे कोई आम आदमी नहीं लग रहा है साओ यह मर्द कौन है पता लगा मेरा ही बेटा है क्या हुआ बड़े साब यह दूद पीता बच्चा दूद के लिए रो रहा है ऐसे लेकर क्यों गूम रहे हो लगता है यह तुम्हारे लिए मुसीबत है यह खदम हो गए यह दस रुपे दोना दस रुपे मांगा तो ऐसे क्यों देख रहा हैं मुझे दस रुपे नहीं दस हजार दूँगा इस बच्चे को पा लोगे क्या दस हजार में तो मैं सालों पी सकता हूं अभि पैसे लेता हूं बाद में इसके लाएगा मैं तुझे पालूंगा यह मेरा बेटा है अलेलेलेले ले भगवाद मैंने जो किया गलत या सही यह मैं नहीं जानता इसके अलावा मुझे कोई और रास्ता सूजा ही नहीं उस बच्ची की अफाज़त तुम्हें करनी होगी मैं ही हूं मैं ही हूं मतलब मनब वह मु वो कहा है अरे रे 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 थोड़ा तसल्ली रखो मेरा बेटा आप तुम्हें चाहिए फिर से तुम उसे अपना बेटा बुला रहे हो वो लड़का इनका पोता है अरे ऐसा इने कब से लगने लगा सुनो भले ही मैंने दारूपी रखी है पर महाबारत याद है मुझे बच हाँ तुमने किसी दिन उसे गोड में खिलाया साथ खेले क्या उसे नहलाया क्या रोते से चुप कराया लोरी गाया क्या बोलो ना मानता हूँ मैंने कुछ नहीं किया पर उसके अंदर मेरे पेटे का खूपizen तुम्हारा खून का रिष्टा है और हमारा क्या शराप का तालूक है जाओ जाकर सीधे उसी से बोलो यही कि बोते हमारा खून का रिष्टा है मेरा बेटा तुम्हारा बाप है और मैं उसका बाप हूँ पैदा होती ही मैंने तुझे हटा दिया था जूले में जिसे खेलाना था उसे सांस रोकने के लिए कहा था मैंने दूद के बदले उसे मार कर लिटाने को कहा था फिर भी इन सब का बुरा मत मालना बस एक बार, सिर्फ एक बार बच्चे से मुझे दादा जी कहने के लिए कहो ये सुनकर अगर वो तुम्हें लात घूंसा मार कर वहां से भगा न दे तो मैं जो पी रहाँ वो शराब नहीं पानी है ऐसा ना हो इसलिए तो तुम्हें बुलाया है तुम्हारे पैर पकड़ता हूँ मैंने जो गलती किया, वो पोते को पता न चले देखो, जो हो गया सो हो गया जो होने वाला है उसके बारे में सोचो एक छोटे से बच्चे को मैंने इतना बड़ा किया मैं भले ही सोडा पीता रहा मगर उसे स्टोर का दूज पिलाया कपड़े दिये, खाना दिया मैं भले ही सस्ती शराब पीता हूँ पर एक एक गलास कम करके उसे चोथी जमात तक पढ़ाया इतनी कुर्बानी करने के बाद हाथ में जो बेटा आया है उसे तुम्हारे हाथों सौब दू ऐसा कैसे हो सकता है मेरे पोते को लोटाने के लिए तुम्हें कितने पैसे चाहिए बोलो अगर मैं लाग दो लाग में मान गया तो उसके बाद क्या करेंगे छे महिने के बाद खुदकुशी करनी पड़ेगी आप खुद ही बता दीजिए तो फिर तुम्हें क्या दाम चाहिए बोलो हैं मेरा दाम हैं उसका दाम बोलो दस करोड चलेगा क्या सीने पर उसको सुला कर पीट पर बैठा कर घोड़ा बनकर खिलाने वाले बच्चे के लिए सिर्फ दस करोड अरे नहीं सर मेरे कलेजे को टुकुडे को मुझसे मत चीनो तो फिर पीश करो इसका मतलब इससे पहले दस अभी बीस मिला कर कितना हुआ ठीके साफ इतना काफी है तीस कान आपने बस इतना काफी है अब अगर और रुलाऊंगा तो भगवान भी माफ नहीं करेगा मैंने पाला है तो क्या हुआ खून का रिष्टा ही तो सब कुछ होता है मैंने तो ये सोच कर उसे पाला था कि ये घर के काम करके मेरे लिए रोज क्वाटर लेकर आएगा सोचा नहीं था कि ये मुझे शराब के फैक्टर का मालिक बना देगा देखे साब आप अपने पोते को रख लीजे मेरे लिए इतना काफी है तु बेटे की एहमियत नहीं जानता अरे तुझे पैसे की एहमियत नहीं नहीं वाला वो हमें छोड़कर कभी भी नहीं जाएगा समझ लो उतना दिमाग है मेरे पास कि वो नहीं छोड़ेगा हमें प्लैनिंग के साथ उसे छोड़वाना पड़ेगा जिसके लिए तुमारा साथ चाहिए लो आ गया वो सुनो इस सीन में तुम हीरो हो और तुम हीरोईन हो और मैं डिरेक्टर तुम वेलन हो अभी कुछ नहीं बोलोगी अगर बोली तो तुमारा गला कार दूँगा अरे भाभी दादी ने कहा था घर के सामान की लिष्ट देगी कहा है मुझे क्या पता वो बुठी कब मरेगी और कहा मरेगी मैं अंतर यामी हूँ क्या क्यों भाभी गुस्से में क्यों हो उस दिन साड़ी का फॉल लाने को कहा और मैं नहीं लाया लेकिन आज लेकर आया हूँ ये देखो ये फॉल और फॉल्स प्यार की मुझे जरूरत नहीं है खुद ही रख लो अभी इस तरह हाथ क्यों पकला तुमारा अरे ऐसा कुछ नहीं है मैं अपनी वीवी से बात करता हूँ न क्यों कुछ नहीं है क्या अखिर बात क्या है इतनी बेरहमी से बेचारी बहु को मार क्यों रहा है पती अगर निकमा हो ते किसी के पास भी चली जाएगी भया मुझे कुछ भी बोल लो लेकिन मा भी को कुछ नहीं बोलना तुझे मैंने कुछ नहीं खा इसलिए इमद दिखा रहा है यह गड़ चली तेरी वज़े से तेरी आखों में कुछ और है तेरे पेट में कुछ और ह और तेरे दिल में कुछ और है अरे रे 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 जब अपना ही सोना खोटा है तो भला सोनार क्या करेगा सुनो बहु इसे बाजार के लावारी स्लोगों के साथ घूम कर गंदे कामों और गालियां देने की आदत पड़ गई है पर तुम तो बहुत ही नेक थी ऐसे काम कब से करने लग गई खलत है यह संसकार हिन काम किया시는 ंदान के तुम लोग मेरे हो और यह मेरी भाबी ए भाबी माँ के समान होती है उसकी आहिमियत जिन के पास अपने माबाप होते हैं उन्हें पता होतीए मैं सच कह रहा हूं जब जानवर अलग अलग तरीके से बरताव कर सकते हैं तो इनसान जानवर कितने बरताव क्यों नहीं कर सकता दादी पापा पापा क्या बोल रहा है जानवर जानवर जैसा ही बरताव करेगा वो अपने तजूर में से कह रहा है इतने सानों से इसके हमायती बोने रहे, अब आके खुली ना तुम्हारी भाईया, कैसा भाईया, कौन है तुम्हारा भाईया, उस बाप की पैदाईशा या मेरी बाँ कोक से पैदा हुआ पापा, जब तक यह यहार आएगा, तब तक मुझे सुकूर नहीं मिलेगा, या तो यह यहार आएगा, या फिर मैं यहार आऊँगा तु किसी एरे-गेरे लावारिस की वज़े से अपने घर से बाहर क्यों जाएगा, तु और तीरी बीवी को अगर यह खुश देखना चाहेगा, तो यह खुद ही घर से चला जाएगा पापा यह चाहे जाब छड़ो, तुम्हें भाई बुलाने में मुझे शरम आती है दादी, देखो क्या देखो, इन लोगों ने इतनी बेज़ थी कि फिर भी तुझे बिलकुल अकल नहीं आई, मैं कहती हूँ जाई यहां से, जाब दादी, असल में तुम क्यों दुखी हो रहे हो भाई, तुम्हें दूर करने के लिए तो उन्हें दुखी होना चाहिए, प्यार से मुझे में निवाला रखेंगे, तो उंगलिया काटकर निगरने वाली जात है उनकी नहीं चाचा, उन्होंने कुछ भी कहा हो, लेकिन वह मेरे अपने ही है, समझो, उन्हें अपना ही समझो, वो सम मिलकर भले तुम्हेरा गला काट देए, फिर भी वो लोग तुम्हारे लिए अपने ही है, इतना बीनी सिकोंकितू कैसे चलेगा, वालो तुम्हे लोग है, तुम्हारे खून में ही नहीं है तुमने गल्ती की ये बात अगर किसी ने कही तो ये उसकी गलत फैमी है आप मैं कौन हूँ ये जानने से पहले तुम कौन हो ये मुझे पताना है ऐसा नहीं है कि तुम्हारा कोई नहीं है तुम्हारी रहा देखने वाले तुम्हारे अपने लोग है बेटा है यह आप क्या कह रहे हैं कि वो खुद आकर तुम्हारे पैरों पर गिर कर तुमसे माफी मांगना चाहते थे बेटा हाला तक नहीं पहुंचे इसलिए मैं खुद आया हूं उनके बड़पन को तुम इज़त दोगे भले ही छोटे हो पर बड़े दिल से उन्हें माफ करोगे इसलिए ऐसे लोगों को माफ नहीं करना कोई महापाप नहीं है देखिए ऐसा मत कहिए तुम्हारे दादा जी बहुत तकलीफ में है अगर उनकी हालत तुम नहीं समझोगे तो कौन समझेगा बेटा अब इसमें समझना क्या है एक ने पैदा होते कि गला दबा कर मारने को कहा और दूसरे ने पैसे के लारच में बढ़ा करके घर से धक्के मारकर बाहर नकाल दिया वो बड़े साब बुला रहे हैं इससे प्यार है इसलिए या उनकी जान बचाने के लिए इस उम्र में भी उन्हें और जीने की क्या हस्रत होगी बहला वो बहन के लिए बहन हाँ बहले ही एक मां के बच्चे नहीं हो लेकिन एक ही बाप का खून दोड़ रहा है तुम दुनों की रहो मैं हाँ भाया इसका बहिया जिन्दा है ये पदा चलते ही भागते हुए आना चाहती थी पर बेचारी का इतना नसीब कहा बेटा नहीं आउंगा जब तक उस पितराजू का सिर कलम करके दादा जी के पैरों में नहीं रखूंगा तब तक पोते के तोर पर अपने दादा जी के पास नहीं आउंगा पितराजू शुक्रिया मेरा फोन रिसीप करने के लिए तु मेरे घर गया मैं तेरे घर आया मेरा सिर कलम करके अपने दादा जी के सामने रख करके तु अपने आपको मर्द साबित करना चाहता है ना तेरे दादा जी को काट कर तेरे सामने फेक कर मैं दिखाऊंगा कि फितराजू क्या है क्यों दस्तकत करके दस्तावेद भेजने को कहा तो कोईता देकर अपने पोते को भेजता है तुम्हें दस्तकती चाहिए ना कर दोगा उस समय तेरा दस्तकत चाहिए था लेकिन अब तेरी लाश चाहिए है अब यह पैसे का मैटर नहीं बलकि इगो का मैटर है अब बुढ़े तेरे अंदर बहुत इगो है ना तू मेरे बाप का दोस्त है इसलिए तुझे चाचा बो तुम्हें डेऱफोर्ट पर मिला ना जी आख ताड़ेन करता उसके मड़ी यहां। याँथिये यह मतने पुर्टोनुकिंता टूबुट। यह क्यों पुराइब हैं। याद रखना है दादा जी दादा जी पहन को मैं अपना प्यार ही नहीं ज़रूरत भड़े तो अपनी जान भी देखर उससे बचाऊंगा दादा जी दादा जी दादा जी बडादा कुछत हुआ करें लग झांवा भी रख फुछते हैं हुआ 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 है हुआ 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 है है पित्ता राजू पित्ता राजू समझ में नहीं आ रहा है क्या माटा दूंगा अब तो क्या रुक जा पित्ता राजू तू गया अप गया कभी ने हुआ हुआ है हुआ है कि ऐख़। आटा एंगा है यूड़। ठहा ही इपना भ्माय जरानी धअ वैं भे आई, पो अचल माय और अचस्टेंग निए हाँ, हाँ, अरे आई गेडले दो पेडले दो, पेडले दो! आप अाव! व्यूर्ता Am व्यूर्ता अरॉ वरे योजय को नह कुछा है है टहाँ ठीरता ठीरता बहुतcontrol हो भीरता डि़िस से ईरे योज़ nशचना-लीर है है ये है जट मुझे चल्सी आपैम. है य IstगƉर्जश नदए घरे, हाल है है udring नस फिस बादार कम उसफपipping कर लो मुझे बंद कर दूंद कर दूंद के लिए मंदिर में नहीं और जैल में हो कोड का टाइम खतम होने के बाद तुम अंदर गयो आपने खुद जेल में आकर बेवजय अपना जुर्ब कबूर कर लिए अगर मैं अंदर नहीं आता तो वह मुझे छोड़ता क्या है इसलिए मैं अंदर बस गया हो अरे मुझे दिखाए देता है वह मुझे बस्तूरों के साथ आकर जेल की दिवार तोड़कर मेरी च्छादी पर बैठा हो दिकाए देता है अगर इस घर में रहेंगे तो दादा जी को मलीका भूल नहीं पाएगी वह यहां कभी ठीक नहीं हो पाएगी हैदराबाद ले जाकर मलीका का इलाज करवाऊंगा और उसे वहीं पढ़ाऊंगा उस पितराजू को भी हैदराबाद की जेल में भेज रहे हैं क्या तुम भी वही नहीं चाहते हो हाँ रहेंगे रहना ही पड़ेगा मेरी हवा लगकर उसकी सास बंद होनी चाहिए मेरे खौप से उसे थर-थर कापला चाहिए हर पल उसका दिल धड़कना चाहिए मेरी आवास से ही नहीं मेरी परचाई से भी उसे कापला चाहिए तुम्हारी हिम्मत ही तुम्हारा कवच है तुम्हारे दादा जी की हैदराबाद में कॉलोनी है बहुत सालों से किसी ने उस पर ध्यान नहीं दिया तुम वहीं रहो बेटा मेरे लिए अपनी जिन्देगी चोड़कर आये और मेरी वज़े से मुसीबत में पढ़ गए दुखी मत हो बेटी आउरत के सुथ की फिक्र करने वालों की मुसीबत कुछ भी नहीं बिगाड सकती इस्टर इनका इलाज चल रहा है ये बात किसी को पता नहीं चल लिए डॉक्टर साब हा मुरली तुम्हारी रहा देख रहा था इस आउट ऑफ डेंजर गुड़ी डॉक्टर नमस्त जासा फिक्र मत करो मुरली डॉक्टर साब कह रहे हैं कि ही इस आउट ऑफ डेंजर नाओ कोमा से एक बाहर आते ही उनका स्टेट्मेंट हम ले लेंगे उसके बाद तुम इस केस से बाहर निकल जाओगे पर एक बात या मुझे पैसों के लिए बार-बार ब्लेकमेल कर रहे हैं और तुझे कितनी बार फोन करता हूं तुझे कोई फर्क नहीं पड़ता अब से तुम्हें उन इंस्पेक्टरों से पारिशानी नहीं एक बार वहां देखो अभी तुम सुकून से रहो सुनो डियाई जी उस मुरली मुरली को उपर भेजने के बाद ही हम सुकून से रह सकते हैं वो कहीं भी हो उसे घसीट कर बाहर लाओ मैं जानता था तुम्हें शौक लगेगा पर ना कहता तो मुझे शौक लगता मुरली ऐसा अदमी नहीं है पर वो लड़की तो ऐसी है अब लड़की अगर सामने आये तो जवान लड़का चिपकने के लावा उससे क्या करेगा बोलो मैं मुरली को जानती हूँ उसका दिल नहीं बदलता बॉड़ी बदल जाती है सोच बदल जाती है फिर बिस्तर बदल जाता है अगर तुमने कुछ नहीं किया तो दुलहन बदल जाएगी मैं नहीं मानूगी मत मानो तुम नादान बच्ची हो और वो शातिर लोम्री है यहां अश्टलक्षमी कौन है मैं हूँ तुम्हें कोई परिशानी है शड़ाप मुर्ली कहा है तुम्हें क्या करना है मेरी मन में भी हो सकता है कहीं भी हो सकता है आप पेड़ परवत पहार कहीं भी जादा मत बोल मुर्ली और तुम्हारा क्या रिष्टा है तुम्हारा मु जैसे जैकेट और हाथ का रिष्टा होता है जैकेट से अंगुठी निकाला था ना वही रिष्टा है इडियाट आइविल के लियो मेरी गन के बुलेट्स तुम्हारे हाथों में कैसे आई जैसे उस दिन वो रिंग उसके हाथ में चली गई थी वैसे मैंने भी उससे थोड़ा बहुत सीख लिया है देख लोगी क्या हमारी शादी शिट हलो हलो तुमारे बुलेट्स ये तुम क्या कह रही हो हाँ बदला ही मेरा बदला है मेरी शादी तै कर दीजे शाबाश शाबाश अब तुमने साबित कर दिया कि तुम मेरी बहन हो मेरी बात को कायम रखा वो कहा है उसे घसीट कर बाहर लाना है मिलने ही रहा था इसलिए मेरा दिमाग खराबता अब उसे निकालता हूँ चलो चलो वो दरसल बात ऐसी है कि बुल मिटी मिटी यह बाद अगर मुर्ली को पता चल गहीं होगा शादी रोकने के लिए जरूर आएगा धूला कौन है आई जी का बेटा पुलिस उसे जानवर की तरह मानने के लिए ढूंड रही है नहीं तो हम उसे माटा लेंगे उसकी मौत पक्य है वो इस जनम में नहीं हो आले ही तुने मुझे ब्रक बे का हमारी इतनी गहरी दोस्ती और मैं भी तुझे ब्रक बुलाओंगा क्या बेजिदूरा चाहीं चाहिजी पैसा मुर्ली की जान है हम और तुझे चाहिए मुर्ली की जान देदो अलेमर्य कि जान है और हम यहां लेकर आगया सच कहते तो तुम अपना मूँ बंद रखो यह तो जलाद है जलाद कौन है यह मेरी मा मुस्तक्बिल में सिर्दर्द बन सकती है ठीक है पहले सौदे के बारें बात करो यह कौन है मेरा बेटा ताकि प्लैनिंग में कमी ना आने पाए पैसों के लि भी होगा तो पाइपलाइन से चड़कर आ जाएगा तू सच बोल रहा है ना वह तुससे इतना प्यार करता है क्या आपकी बेहन की शादी रोकने के लिए आया या नहीं पता नहीं पर अगर कहेंगे कि हम खत्रे में है तो वह जरूर आएगा सर यही उसके सबसे बड़ी कम कमाल है ऐसे मेरा भी हिस्सा बढ़ जाएगा इन मेंसे किनी दोखों उड़ाता है ऐसा नहीं है मैं पहले तुझा शूट करूंगा दोस्त को दोखा नहीं देते या यार देखो अंजाने में मैं अंदर आ गया मुझे कोई मीटिंग ने चाहिए कोई सोबादा चला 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 रहे हो इन्य राजवा यहीं पड़े रहना यहां से हिले तुझा हाथ पाएर काट डालेंगे अरे यार पैसोंगा आपको तो समझना चाहिए ना आपकी होश्यारी की वज़े से हमारी जान खत्रे में पड़ गई बाकवास बंकर आपनी तुम लोगों ने कुछ कम पाप किये हैं क्या जिस दिन मुरले को बेईसद करके घर से निकाल दिया था उसे दिन तुम लोग मर काई थे हमें खाना ख उसका मरना तो तय है यह यहां देख लेगा तुम लगो देक लेना नमस्ते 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 शुब महूरत में अपनी मौत का इंतजार कर रहे हैं देखा कितने लोग आये हैं हां जिनको आना दा आचुके हैं लेकिन अभी तब अच्छा नहीं हो गया एक अच्छा होगा कि हम यहीं कहीं छुप जाते हैं नमस्कार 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 अरे जाओ ना भाई वह अभी तक नहीं आया वह देखो आ गया आगया ना आजा तेरी ही राह देख रहा था मैंने तुस्से कहा था ना जब उसे गुल्हन बनाओगे तब मर्द की तरह आऊंगा और अपने साथ ले जाऊंगा लो आ गया ले जाने के लिए अगर किसी में हिम्मत है तो आए और मुझे आकर रोक कर दिखाए देख जा रहे ह शूट करो इसे रुक क्यों गए शूट करो क्या हुआ मरा हुआ इंसान वापस आगया इस बात से परिशाद है इस पर शूट एंड साइट का ओडर है चटाप यू इडियट तुम लोग डिपार्टमेंट के नाम पर धब्बा हो तुम लोगों ने जोखिया है उसके लिए शूट एंड साइट का ओडर लेकर मैं यहां पर आया हूँ मतलब हम पे गोली चलाएगा क्या है मैं भी पुलिस डिपार्टमेंट का ही हूँ मैं सिल्फ नाम का ही पुलिस वाला हूँ यहां के जो पुलिस वाले है उनमें से औरिजनल स्कॉन है डूब्लिकेट स्कॉर कि अधे डूब्लिकेट स्कॉन है अधे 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 उड़ा ना तो तेरे घरवाले मेरे कब से में है अगर तुने हाथ उठाया तो उनकी लाश उठेगी उन्हें खीच कर ले आब हाँ उसकी जरूवत नहीं है मुहुरत में हम करेक्ट टाइम पर आ गए शुक्रिया शादी के लिए इतने अच्छे कपड़े सिल्वा कर दिये कौन है जो इन्हें हाँ पर लेकर आया मैं लाई तुम लड़के वालों के अगर खातिरदारी ना करे तो आपका ही नाम खराब होगा इसलिए मैं नहीं करवाया तुम मुरली को बुलाने के लिए शादी के नाम से आपने प्लान किया मुरली को बुलाकर उसके हाथों से ही मंगुसुत्र पहनाने के लिए मैं शादी के लिए मान गया मुझे धोखा देती है मुझे तुझे ही कैद करके रखने के लिए कहा था मुझे से देखा रही क्या इसलिए मैंने इनको छोड़ने के लिए कहा मिट्टी मिट्टी मिला दूंगा सबक्राइब ले जा शादी कर ले जा इसको शादी कर ले वाह! यह नहीं चलेगी क्यों इसकी गोलियां मैंने निकाल दी एक और बात बता देता हूं आई जी से कहकर मुझसे डरा कर आपकी बेहन से जूट बुलवाया था वो मैटर भी लिग कर दिया यह तुझे सोचना है कि मैं कौन तेरे ब्लड में हूं रिलेशन में हूं खांदान से हूं तेरा साला हूं या फिर तेरा जीजा हूं अच्छा बोलता हूं इसलिए जिन्दा हूं वरना कपका मार भी आड़ता हूं आदे खुस तरफ हूं इसलिए प्रूँ है आड़र भी वर्णिया इसकत है ल네 इह हैं। इस हैवान को तुम्हें मारना चाहिए लेकिन कानून की निजर में ये पुलिस के हाथों मारना चाहिए दुखी मत हो बेटी जिन्दिगी में इन्होंने बहुत पाप किये थे मौत के लावा और कोई रास्ता नहीं गलत मत समझना ये शादी चल से जल्द हो जा इसलिए मैंने ये सब कुछ किया मुरली मेरा अच्छा दोस्त है मुरली की बीवी तुम ही हो मुझे पहले ही पता चल गया था इसलिए सही वक्त पर मैंने सही फैसला कर लिया अब आू नाराज हो क्या कैसे आई क्या उसके जैकेट के अंदर से तुम्हारे हाथ में कैसे आए अंगूठी, राज की बात पतानी नहीं चाहिए, अब आजाओ उसे touch किये बिना अंगूठी कैसे निका लिए? मा कसम, मैंने touch नहीं किया, यकीन करो मैं नहीं करूँगी तो क्या करूँ? इससे मैं रखती हूँ, मुझे टेच किये बिना निकालो, तब यकीन करूँगी तुम पर, चलो, खुदा की कसम, कसम का हुकुम, खुलो सी बाबा, एक सास गरूर अंदर सिद्ध साहित, बहुत रितम को सबक सिखा करा रहा हूँ मैं, मैंने प्रलोग को तांडोप से रोका है मुझसे मत छुप, अपने रास्ते पे आ, जहां छुपी है वो अंगुठी, बाहर आजा, जहां छुपी है वो, बाहर आजा जोजबी लोड़ना